अगले साल की शुरुआत में यूपी में चुनाव होने हैं। आज 6 दिसंबर है और साल उन्नीस सौ बानवे में आज ही के दिन अयोध्या कांड हुआ था। तीन दशक में अयोध्या में क्या कुछ बदला है, इसी को लेकर एबीपी न्यूज के लिए सी वोटर ने यूपी के लोगों का मूड जाना है। इस सर्वे में दो लोगों ने हिस्सा लिया है। ये सर्वे पिछले तीन दिनों में हुआ है।
अयोध्या तीन दशक में क्या बदला? नमस्कार, मैं आपके साथ शोभना यादव और आज ही के दिन अयोध्या में साल उन्नीस सौ बानवे में विवादित ढांचा गिराया गया था। तीन दशक बाद अयोध्या ने देश की राजनीति को कितना बदला है? उत्तर प्रदेश चुनाव से ठीक पहले एबीपी न्यूज के लिए सी वोटर ने एक सर्वे किया है। आज के इस सर्वे में हम बात करेंगे कि उत्तर प्रदेश में क्या कुछ बदलाव आया है, क्या इस बदलाव का चुनाव पर असर होगा। हमारे साथ ग्राउंड जीरो से तमाम हमारे सहयोगी जुड़ेंगे। अयोध्या से संजय त्रिपाठी, मथुरा से रविकांत और वाराणसी से रणबीर हमारे साथ चर्चा के लिए मौजूद होंगे कि अयोध्या में इन तीन दशक में क्या बदला है। और इसी पर चर्चा के लिए वरिष्ठ पत्रकार शशि शेखर जी भी हमारे साथ होंगे, सीएसडीएस के प्रोफेसर अभय दुबे भी होंगे। तो शुरुआत करते हैं इस सर्वे की कि आखिर तीन दशक में क्या कुछ बदला है। तो हमारा जो पहला सवाल है वो अब स्क्रीन पे आने वाला है। और देखिए, पहला जो हमने सवाल पूछा था वो ये, राम मंदिर निर्माण का क्या BJP को फायदा मिलेगा? तो इस जो सर्वे का जो नतीजा है वो आप देख सकते हैं। हाँ कहने वाले उनसठ फीसद लोग हैं, यानी राम मंदिर निर्माण का BJP को फायदा मिलेगा ये उनसठ फीसद लोग कह रहे हैं, और कोई फायदा नहीं मिलेगा यानी कोई क्रेडिट BJP को नहीं मिलेगा ये इकतालीस फीसद लोग कह रहे हैं। इस वोटर सी वोटर सर्वे में ये निकल कर आ रहा है कि उनसठ फीसद लोग ये मानते हैं कि राम मंदिर जो निर्माण हो रहा है अयोध्या में, आने वाले चुनाव में उसका सीधा सीधा फायदा BJP को मिलेगा। इकतालीस फीसद लोग कहते हैं कि इसका कोई फायदा नहीं मिलेगा। तो लीजिए, अगला सवाल हमने क्या पूछा? अगला सवाल हमने पूछा, उत्तर प्रदेश चुनाव में क्या धर्म का मुद्दा हावी रहेगा या फिर कर्म का मुद्दा हावी रहेगा, यानी विकास की बात पर जनता वोट देगी या धर्म के नाम पर वोट देगी। तो ये जो आंकड़ा है ये ये कहता है कि धर्म के नाम पर वोट देने वाले लोग, बात करने वाले लोग सिर्फ सैंतीस फीसद हैं। बहुमत जो है वो कर्म को, यानी जो विकास की बात की जा रही है, रोजगार की बात की जा रही है, उस पर वोट देने वाले लोग तिरसठ फीसद होंगे। यानी उत्तर प्रदेश चुनाव में धर्म का मुद्दा हावी नहीं रहेगा, मुद्दा अगर कुछ हावी रहेगा तो वो कर्म का रहेगा। तो लीजिए, तीसरा सवाल भी अब आपकी टीवी स्क्रीन पर आ गया है।
मंदिर निर्माण का जो श्रेय है वो सबसे ज्यादा आप किसे देंगे? तो ये आंकड़ा भी आपके सामने है कि मंदिर निर्माण का जो श्रेय है वो 50% लोग कहते हैं BJP को जाएगा, और कोर्ट को कहने वाले जो लोग हैं या मानने वाले जो लोग हैं कि सुप्रीम कोर्ट की वजह से मंदिर बन रहा है वो उनतालीस फीसद हैं, और किसी को भी नहीं, ना कोर्ट को क्रेडिट ना BJP को क्रेडिट, ये कहने वाले ग्यारह फीसद लोग हैं। तो मंदिर निर्माण का श्रेय सबसे ज्यादा BJP को ज्यादा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अब चलिए सीधे अयोध्या का रुख कर लेते हैं। संजय त्रिपाठी वहां पर मौजूद हैं। संजय त्रिपाठी, तीन सवाल हमने पूछे, धर्म या कर्म के नाम पर वोट मिलेगा, तो कर्म के नाम पर वोट मिल रहा है। आपके साथ अयोध्या में मौजूद लोगों का क्या कुछ कहना है?
साधु संत मौजूद हैं और अयोध्या में साधु संतों की राय बहुत अहम हो जाती है। महाराज जी, क्या लगता है आपको कि धर्म के नाम पर वोट मिलेगा या कर्म के नाम पर वोट मिलेगा?
देखिए, अभी पहला मुद्दा यहाँ पूछा गया, क्या ram mandir मुद्दे पे जो है BJP को वोट मिलेगा? तो नहीं मिलेगा, क्योंकि आज तक केवल ram mandir के नाम पे BJP शून्य से दो से प्रचंड बहुमत में केंद्र में है, प्रदेश में है। लेकिन आजकल युवा हैं, युवाओं को रोजगार चाहिए, विकास चाहिए। केवल हिंदू मुस्लिम और धर्म के नाम पे जो है राजनीति ये ठीक नहीं है। और
लंबी लड़ाई लड़ी गई है ram mandir के लिए और अब जब ram mandir बनने आ रहा है तो क्यों नहीं वोट मिलेगा?
ram mandir तो बन रहा है, कोर्ट के फैसले से भव्य दिव्य ram mandir बन रहा है और कोर्ट का फैसला आने के बाद चाहे जो सरकार होती वो भव्य दिव्य ram mandir बनाती और भी बनाएगी। अगर आगे भी कोई सरकार आएगी तो उसमें कोई बाधा नहीं। लेकिन आप बता दीजिए कि प्रदेश सरकार या केंद्र सरकार पाँच हज़ार करोड़ पचास हजार करोड़ रुपया व्यक्तिगत थोड़ी न दी है। ये जो ट्रस्ट बना है, ट्रस्ट में जनता का पैसा है, जनता के पैसे से बन रहा है। और विकास के लिए बात हो रही है कि विकास मुद्दे पे तो आप यहाँ पे खड़े हैं जहाँ पे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पांच बार दीपोत्सव कर चुके हैं। क्या सुंदर राम की पैड़ी को बताया जा रहा है? देख लीजिए आप, आप कैमरे मन से घुमा के दिखाइए, एक भी लाइटें नहीं जल रही।
इतना बह, पानी तो बह रहा, पीछे सरयू की धार कितनी बढ़िया बह रही है, कहाँ गड़बड़ है इसमें?
हाँ, पानी तो बह रहा है लेकिन लाइटें देखिए।
देखिए, आपको धाराएं दिख रही हैं, लेकिन यहाँ पे जो स्थानीय जनता देखिए मार्ग से होकर के जाती है, यहाँ पे अंधेरा रहता है। तो क्या विकास देखिए, केवल एक दिन के लिए आप छः, जब आपका एक साल में केवल एक बार केवल आप लाइटिंग की जगह लाते हो, बाकी आप देख लीजिए आपने रंगाई पुताई के लिए पीछे आप देख लीजिए कैमरा घुमाएंगे तो वहाँ पूरा ठीक से रंगाई पुताई तक नहीं की गई है, वह उसमें भी भेदभाव किया गया है। ये भेदभाव की राजनीति भारतीय जनता पार्टी आज नहीं सदियों से करती आई है। इसको भारतीय जनता पार्टी को बंद करना चाहिए। केवल जनता के साथ खिलवाड़ कर रही है। महंगाई, बेरोजगारी इन्होंने चरम कर दी। जिन मुद्दों पर ये चुनाव में आए थे, महंगाई के उन्होंने विरोध किया था, खुद उसका दोगुना कर दिए। बेरोजगारी कह रहे थे कि हर साल दो करोड़ नौकरियां देंगे, इन्होंने नौकरी के नाम पर कुछ नहीं दिया। और उत्तर प्रदेश में आप देखिए लगातार जितने भी पेपर कराए अधिकतर इन्होंने
अलग विषय हो जाता है, धर्म के नाम पर या कर्म के नाम पर, सीधा सवाल।
कर्म के नाम पर, अब धर्म के नाम पर नहीं। ram mandir निर्माण के साथ धर्म की राजनीति समाप्त हो गई।
राम नहीं,
अभी काशी और मथुरा बाकी है, ऐसा तो कह रहे हैं ना भाजपा के लोग।
ये तो प्रोपोगंडा बनाया जा रहा है, चुनावी मुद्दा बना रहे हैं।
काशी मथुरा बाकी, जब राम ram mandir मुद्दा मुख्य था, ram mandir बन गया, अब ऐसे ऐसे काशी भी बन जाएगा, मथुरा भी बन जाएगा, किसी कानों कान खबर नहीं लगेगी, न्यायालय के द्वारा बन जाएगा। इसको प्रोपोगंडा करने, किस पर राजनीति करने का, अब अगर ये चाहें कि काशी का मुद्दा उठा करके या मथुरा का मुद्दा उठा करके, मैं आपको आश्वासन देता हूँ इस आपके चैनल के माध्यम से, अब ये उन्नीस सौ बानवे, अब ये बानवे नहीं ला सकते, अब ये छः छः दिसंबर दोबारा नहीं ला सकते, क्योंकि इनकी सच्चाई लोगों ने देख लिया है। जो भी कुछ हो रहा है ये भगवान की कृपा पर, भगवान के निर्णय पर हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है और जिस तरह का निर्णय आप देखेंगे, ये लोग बिल्कुल हट करके जा रहे हैं। ram mandir को अगर आप देखेंगे तो ram mandir की आधारशिला कहाँ से है? क्या भारतीय जनता पार्टी से है? उन्नीस सौ चौरासी से? नहीं नहीं, उन्नीस सौ उनचास बाबा रामदास जी महाराज से है। उनका तो नाम टीवी चैनल दिखा ही नहीं रहा है। कौन तोड़ रहा है, कौन क्या? अरे आप ये दिखाइए, जब अगर रामलला वहां प्रकट नहीं हुए होते तो आपका पक्ष कैसे होता, आपका, आपकी राम जन्मभूमि कैसे होती? कोई भी टीवी चैनल इस बात को नहीं दिखा रहा।
ram mandir के निर्माण का फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा या नहीं?
उन्नीस सौ उनचास में जाइए, उनचास में जाइए,
देखिए, भारतीय जनता पार्टी राम जन्मभूमि के निर्माण का विषय नहीं है। राम जन्मभूमि निर्माण जैसे भी हमारे बाबा दिलीप दास जी ने कहा कि बाबा रामदास जी ने भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम का प्राकट्योत्सव उनचास में मनाया था। ये सत्यता है कि कहीं कोई टीवी चैनल इस बात का उल्लेख नहीं देता है कि राम जन राम जन्मभूमि भगवान श्री सीताराम जी का किस तरह से प्राकट्योत्सव बाबा रामदास जी ने के और पांच संतों के मध्य में उन्होंने जो इसका प्रथम दर्शन किया था, उस प्राकट्य महोत्सव को, उस दृश्य को वास्तविकता है कि आज हमारा युवा संत या हमारी युवा पीढ़ियां इस व्रत, इस दृश्य को नहीं जान पा रही हैं।
केवल BJP का प्रचार हो रहा है,
आने वाली जो पीढ़ियां इसको जानने के टीवी चैनल। रही बात रही रही बात रही बात उद्देश्य BJP का, भारतीय जनता पार्टी ने राम जन्मभूमि के, राम जन्म विकास के मुद्दे पे काम करेगी।
लोगों के दिमाग में डाला जा रहा है, केवल BJP बना रही है, केवल विश्व हिंदू परिषद बना रही है, ऐसा नहीं।
उनसठ परसेंट लोग हमारे सर्वे में कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी को ram mandir निर्माण का फ़ायदा मिलेगा। आप क्या मानते हैं?
मैं ये मानता हूँ कि अब धर्म का राजनीति खत्म हो गया है, अब विकास के राजनीति पर का चुनाव होना चाहिए और विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ना चाहिए।
नहीं नहीं, लेकिन सच बोलिए, हम नाम लिए तो आप कुछ थोड़ी किए हैं। सच बोलिए, ये उस मुद्दे को चुराए कि नहीं चुराए?
और इसके लिए समाजवादी पार्टी जो है हमेशा विकास पे चुनाव लड़ी है। विकास के नाम पे जो है अखिलेश जी ने लोगों को शिक्षा दिया है, लैपटॉप दिया है, डायल हंड्रेड दिया है। और जो है हमारे यहाँ देख लीजिए जितना ये, ये भवन बना हुआ है, राम संग्रहालय बना हुआ है, यहाँ अयोध्या में इतने सारे काम Akhilesh Yadav जी ने कराया है। उस काम पे चुनाव होना चाहिए, न कि धर्म के राजनीति।
राम पे चुनाव होना चाहिए या राम पे चुनाव होना चाहिए?
नहीं नहीं, राम पर चुनाव तो मुख्य है। हम
ये सब मुख्य राम पर ही
राम पे चुनाव क्यों होना चाहिए?
हम हम आप
करेंगे, राम के अलावा इनके पास कुछ नहीं, लेकिन राम
हैं?
अरे भाई
बेड़ा पार नहीं
राम पे क्यों चुनाव होना चाहिए?
अरे भाई जरा सा शांत
करेंगे,
विकास पे होना चाहिए
रहिए।
राम जी बेड़ा पार नहीं करेंगे।
चुनाव।
देखिए, ये जो लोग चिल्ला रहे हैं, हम इनके साथ हैं,
बोलिए बोलिए, आप बोलिए ना,
बार राम जी
हम इनके साथ हैं। हम आज राम की बात नहीं करेंगे। ये लोग आज सरयू तट पे कहने हैं कि कृष्ण जन्मभूमि बनवाए, हम आपके साथ हैं।
भाई कृष्ण जन्म
बोलिए, बोलेंगे बोलेंगे।
बिल्कुल, कृष्ण जन्मभूमि काशी विश्वनाथ, और हम तो ये चाहते हैं, ये हमारे आपसी घर का मैटर है। राम जन्मभूमि, काशी विश्वनाथ, मथुरा मेरे घर का। अगर आपके अंदर दम हो, अगर आप मैं अखिलेश की गारंटी नहीं लेता, मैं Mayawati गारंटी, मैं मैं किसी दल का सदस्य नहीं हूँ।
दिया कि मंदिर बनने के बाद भव्य दर्शन करने, मंदिर निर्माण दर्शन करने आएँगे।
मैं आज एक बड़ी घोषणा करने जा रहा हूँ, चुनौती देने जा रहा हूँ। राम जन्मभूमि, काशी विश्वनाथ, मथुरा इसके लिए साथ हैं, लेकिन ये लोग ये लोग कैलाश मानसरोवर की बात कब करेंगे?
आज जो है भाई
जो हिंदुत्व गिरवी है, जो चीन के कब्जे में है, चीन, आप कैलाश मानसरोवर की बात करेंगे,
आज आज स्वामी दिलीप दास जी जो जिस बात को कह रहे हैं, जिस बात को बाबा दिलीप दास जी कह रहे हैं, आज मैं उनसे आश्वस्त करना चाहता हूं, अभी तक भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी थी जो राम जन्मभूमि मंदिर के लिए सदा सदा सर्वत्र खुल के कहने वाली थी।
कैलाश मानसरोवर की बात कब करेंगे? उसी ने वोट भी लिया है, भारतीय जनता पार्टी ने ही वोट लिया, राम के नाम पर इन्होंने ही वोट लिया।
आज तक किसी ने, आज सभी आते हैं, राम याद आते हैं। जब भारतीय, आज जो भी आता है, चाहे सपा बसपा आम आदमी पार्टी, जो भी आते थे राम जन्मभूमि, उसके पहले ये लोग क्या कहते थे कि वहां शौचालय बना दिया जाए।
BJP ने केवल वोट लिया है, BJP ने केवल राम के नाम पर BJP ने वोट मांगा है और किसी पार्टी ने नहीं मांगा। और ताला तो Congress ने ही खुलवा दिया था,
कोर्ट तो फैसला दे दिया, राम जन्मभूमि और मस्जिद के दोनों जगह दे दिया है।
आज इनको राम याद आते हैं।
आप मंदिर पे चुनाव मत करिए, मस्जिद पे मत ले जाइए, आप चुनाव मुद्दे पे,
आप मंदिर पे चुनाव मत करिए, मस्जिद पे मत ले जाइए,
विपक्ष के लोग अगर ये कह दें कि हम किस जन्मभूमि बनवाएँगे, ये कर पाते उनके साथ खड़ा हो जाएगा।
विकास के मुद्दे पे लड़िए, विकास पे लड़िए। हैं भाई, कृष्ण जन्मभूमि बनी हुई है।
के लोग अगर कह दें कि कृष्ण जन्मभूमि बनवाएंगे तो साथ खड़े हैं साधु संत, और ये इत्तेफाक रखते हैं दिलीप दास जो
जी
ये नहीं कहेंगे भाई,
आ, सम, समर्थन नहीं करते हैं
नहीं नहीं, जिस
मैं मैं मैं
भारतीय जनता पार्टी सरकार का।
पार्टी का
जी,
मैं
आदर्श जिन्ना
बिल्कुल ठीक है संजय
ये चाहता हूं कि हमारा
जो देश का
त्रिपाठी,
हिंदुत्व,
विभाजन किया हो,
मैं सुन रही हूँ यहाँ पर मौजूद तमाम साधु संतों को, और मेरे साथ दो खास मेहमान भी जुड़े हुए हैं, शशि शेखर जी और अभय दुबे जी।
हमारा हिंदुत्व कैलाश मानसरोवर के रूप में गिरवी है। चीन से हमें परमिशन लेना पड़ता है, वीजा लेना पड़ता है। जैसे इन्होंने राम जन्मभूमि के मुद्दे को सुलझा लिया, ये विश्वनाथ सुलझा लेंगे, मथुरा सुलझा लेंगे।
अलग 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 राय है साधु
जी
अगर दम है, दम
संतों की, अलग
शशि शेखर जी,
है कैलाश मानसरोवर की बात करिए, हिंदुत्व की बात करिए,
अलग राय है, अलग अलग बात है। ये राम के नाम पर कह रहे हैं तो ये कह रहे हैं
तो चलिए
भारत के
काम के नाम पर बात।
ठीक है, आऊंगी मैं आऊंगी शशि शेखर जी आपके पास।
गौरव की बात करिए।
आगे इस सर्वे में बढ़ते हैं तो देखिए क्रेडिट तो BJP को मिल रहा है, फायदा भी BJP को मिल रहा है, लेकिन जो चुनाव होगा वो कर्म पर होगा। तो अगला सवाल है, राम मंदिर निर्माण से सबसे ज्यादा सियासी नुकसान किसे होगा? ये बहुत अहम सवाल हो जाता है आने वाले चुनाव को देखते हुए। तो देखिए Congress को अड़तीस फीसद लोग कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा सियासी नुकसान होगा, समाजवादी पार्टी को नुकसान की बात तैंतीस फीसद लोग कह रहे हैं, बहुजन समाज पार्टी को नुकसान की बात चार फीसद लोग कह रहे हैं और पता नहीं है ये पच्चीस फीसद लोग कह रहे हैं। तो राम मंदिर निर्माण से जो सबसे ज्यादा सियासी नुकसान अगर किसी पार्टी को होता हुआ दिखाई दे रहा है तो वो अड़तीस फीसद के साथ Congress को होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चलिए पांचवें सवाल का रुख कर लेते हैं फटाफट। क्या Akhilesh Yadav को चुनाव से पहले अयोध्या जाकर दर्शन करने चाहिए? ये एक बहुत अहम सवाल हो जाता है क्योंकि Akhilesh Yadav हमेशा विकास की बात कर रहे हैं। तो हाँ कहने वाले बत्तीस फीसद लोग हैं जो कह रहे हैं कि हाँ Akhilesh Yadav को चुनाव से पहले भाई अयोध्या जाकर रामलला के दर्शन करने चाहिए, अलग से दर्शन करने चाहिए, ये कहने वाले छप्पन फीसद लोग हैं और नहीं दर्शन करने चाहिए ये बारह फीसद लोग हैं। तो ये जो एक सवाल अहम Akhilesh Yadav, क्योंकि इस बार उत्तर प्रदेश के चुनाव में BJP और समाजवादी पार्टी आमने सामने दिख रही है, तो ऐसे में Akhilesh Yadav को रामलला के दर्शन करने चाहिए छप्पन फीसद लोग कह रहे हैं। अगला सवाल, BJP जीतती है तो राम मंदिर को श्रेय कितना मिलेगा, यानी क्या भव्य राम मंदिर के निर्माण की वजह से BJP जीतेगी? बहुत ज्यादा, ये इक्यावन फीसद लोग कह रहे हैं कि हाँ अगर BJP जीतती है तो राम मंदिर की वजह से ही जीतेगी।
बहुत कम कहने वाले 28 फीसदी हैं और पता नहीं, यानी जो निष्पक्ष हैं, जो अपनी कोई राय नहीं देना चाहते हैं, वो 21 फीसद लोग हैं। लेकिन बहुमत जो है इसमें वो इक्यावन फीसद लोगों के साथ कि अगर BJP जीतती है तो आप ये समझ लीजिए कि ये पूरा का पूरा क्रेडिट ram mandir को जाएगा। अगर BJP के वोट जो हैं वो ज्यादा आते हैं और BJP एक बार फिर उत्तर प्रदेश में सत्ता में वापसी करती है। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर, मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि विवाद को हवा देना ठीक या गलत, ये बहुत अहम सवाल हो जाता है। तो इसका जो नतीजा है वो देखिए, सही कहने वाले, हैरानी करने वाला ये आंकड़ा है, छियासठ दशमलव पांच फीसद लोग मान रहे हैं कि कृष्ण जन्मभूमि का जो विवाद जिसको अब BJP की तरफ से उठाया जा रहा है, उप मुख्यमंत्री केशव मौर्य ने उठाया, वो सही है। और गलत कहने वाले तैंतीस दशमलव पांच फीसद लोग कह रहे हैं कि ये गलत है, यानी इस मुद्दे को हवा नहीं देनी चाहिए। तो चलिए अब फटाफट मथुरा का रुख कर लेते हैं और मथुरा में हमारे साथ रविकांत जुड़ेंगे। रविकांत, मथुरा को जो मुद्दा है पूरा BJP के लिए, उसको हवा देनी चाहिए, इसमें वोट परसेंटेज छियासठ दशमलव पांच फीसद लोग कह रहे हैं कि हाँ देनी चाहिए। मथुरा के लोग क्या कह रहे हैं?
देखिए, यहाँ पर होली गेट पर हम हैं और सुबह से ही यहाँ पर ऐसा ही एक माहौल है, इसी पर चर्चा भी हो रही है। Congress के नेता है हमारे साथ, ये बताइए कि जिस तरीके से हवा दी जा रही है मथुरा के मुद्दे को, क्या वो सही है?
ये मुद्दे को चुनावी रणनीति के तहत भारतीय जनता पार्टी हवा दे रही है। देखिए, मथुरा भगवान कृष्ण की नगरी है और यहाँ कण कण में भगवान व्याप्त हैं। तो ये हिंदू मुस्लिम और ये कि मंदिर बनेगा, ये बनेगा, ये ये अनावश्यक रूप से सांप्रदायिकता की नीति जो इनकी है।
सबसे ज्यादा नुकसान समाजवादी पार्टी को हो रहा हो रहा है।
काय से? इस चीज से कहीं कोई नुकसान नहीं है। समाजवादी पार्टी का नुकसान इससे तो
राम ram mandir बन रहा है तो ये माना जा रहा है कि सबसे ज्यादा नुकसान, सियासी नुकसान समाजवादी पार्टी को।
सियासी नुकसान समाजवादी पार्टी को इसलिए नहीं है क्योंकि समाजवादी पार्टी ने विकास की राजनीति की है, विकास उनका एजेंडा है। हमारा जो हमारी पहले सरकार बनी थी, इनका ये मंदिर का मुद्दा कोई अब से थोड़ी है। ram mandir का तीस वर्षों से तो मैं अपने होश में देखता आ रहा हूँ, ये तीस तीस, तीस वर्षों से ये चिल्ला रहे हैं। तो ram mandir
मथुरा मथुरा के जो मुद्दे को BJP एक तरीके से गरमाने की कोशिश कर रही है, क्या फायदा नुकसान होगा उसका? आप लोकदल से हैं।
नहीं, देखिए, जो भारतीय जनता पार्टी मथुरा के अंदर में मंदिर मुद्दे को लेकर के आई है, भारतीय जनता पार्टी के इस मुद्दे से मथुरा के लोग और मथुरा के व्यापारी, मथुरा के किसान, मथुरा के नौजवान इस चीज से बिल्कुल सख्त नाराज हैं, क्योंकि मथुरा एक बहुत प्यार की सुंदर नगरी है।
ठीक है, BJP को ram mandir से फायदा हो रहा है, आप BJP के नेता हैं, मथुरा के मुद्दे को भी आप गरमाना चाहते हैं, ram mandir की तरह यहाँ भी लाभ लेना चाहते हैं।
देखिए, ram mandir जिनके लिए लाभ का विषय होगा वो ऐसा सोचते होंगे। भारतीय जनता पार्टी ने शुरू से, प्रथम दिन से, जब आडवाणी जी ने सोमनाथ से अयोध्या रथ यात्रा निकाली थी, एक ही बात कही थी, हमारे लिए ram mandir राजनीतिक मुद्दा है ही नहीं, ये हिंदुओं की आस्था का प्रतीक था, हिंदुओं की श्रद्धा का मुद्दा है। और ram mandir का जो लोग यूं कहते थे।
सामान्य लोगों से बात कर लेते हैं। आप बताइए, आप युवा हैं, क्या आपको लगता है कि मथुरा का जो मुद्दा गरमाया जा रहा है वो ठीक है?
हाँ ठीक है, मतलब ऐसा तो नहीं होना चाहिए, पर जो सरकार काम कर रही है, योगी जी कर रहे हैं, वो बहुत अच्छा कर रहे हैं।
आप लोग बताइए।
मथुरा में काफी चमक आई है और पहले के मुकाबले बहुत अच्छा है मथुरा में।
ठीक है, आप बताइए।
जन जन दुखी है इस सरकार से, हर कोई चाहता है इस सरकार को उखाड़ फेंकना, कै, कैसे भी ये सरकार जाए।
शांति भंग कर रहे हैं ये हिंदू में, ये मंदिर मथुरा को लेके शांति भंग कर रहे हैं ये।
तो मिली जुली राय है यहाँ पर, जो नेता हैं अपनी अपनी बात कर रहे हैं, जो, जो जनता है उनका कहना है कि माहौल को खराब किया जा रहा है।
जी
जी।
ठीक है, मैं शशि शेखर जी का रुख कर लेती हूँ। शशि शेखर जी, अभी तक हमने पांच सवाल पूछे हैं, अपने सी वोटर के सर्वे में दिखाए हैं। जो बड़ी बात निकल कर आ रही है कि भाई जो राम मंदिर का क्रेडिट है वो तो BJP को मिलेगा और जाहिर सी बात है उसी मुद्दे पर वो लड़, चुनाव लड़ते भी हैं, लेकिन लोग ये भी कह रहे हैं कि धर्म पे नहीं कर्म पर इस बार चुनाव होना चाहिए। साधु संतों की भी राय आपने सुन ली है, क्या कह रहा है आपका आकलन?
देखिए शोभना, दो तीन बातें आपके सर्वे से और अब तक जो मैंने बातें सुनी उससे स्पष्ट है। पहली बात यह कि हर सर्वे में कुछ कंट्राडिक्शंस होते हैं, हमें इन बिटवीन लाइंस जो चीज़ें होती है उसको सुनना और समझना चाहिए। इसमें बहुत साफ है कि क्रेडिट मिल रहा है और जब धार्मिक चीज़ें होती है तो थोड़ा सा लोग बोलते भी उसे खुल कर हैं, लेकिन आ, लोग कर्म की भी बात कर रहे हैं और यही भारतीय जनता पार्टी का असली इम्तहान है, क्योंकि पिछले पाँच साल साढ़े चार साल से वो सत्ता में हैं, केंद्र में वो साढ़े सात साल से सत्ता में हैं और डबल इंजन की सरकार की वो बात जो है अब उनको दोनों बातें करनी होती है। और अगर आप भाषण सुनिए, चाहे योगी का हो, चाहे वो Amit Shah बोलते हो या मोदी जी बोलते हो, भले ही थोड़ी थोड़ी बातें कम ज़्यादा होती है, लेकिन वो कुछ अपने विकास के आंकड़े भी साथ साथ गिनाते चलते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं गिनाते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि एक धार्मिक आस्था अपनी जगह है, परंतु उत्तर प्रदेश का चुनाव कुछ बहुत सघन मुद्दों पर लड़ा जाना है, उसमें राम जन्मभूमि का मुद्दा मुझे बहुत सीरियस डाउट है कि कोई बहुत बड़ा रोल प्ले करने जा रहा है। शोभना
जी, मैं अभय दुबे जी का भी रुख कर लेती हूँ। अभय दुबे जी, शशि शेखर जी का मानना है कि राम मंदिर का मुद्दा अब पुराना पड़ चुका है और जिस तरीके से पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की बात की जा रही है, जेवर एयरपोर्ट की बात की जा रही है, अपना विकास भी योगी सरकार याद दिला रही है, लेकिन मथुरा का मुद्दा जो उठाया जा रहा है और लोग भी साथ हैं कि इस मुद्दे को हवा देनी चाहिए, इसको लेकर क्या कहता है आपका आकलन? क्या धर्म की राजनीति कर्म की राजनीति पर भारी पड़ रही है और इसीलिए BJP इसका सहारा ले रही है और लोगों की राय भी ऐसी ही बनती दिख रही है?
देखिए, चुनाव से ठीक पहले जो मुद्दा उठाया जाता है उसका चुनाव के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता।
हम्म।
इस बात के एक नहीं पर्याप्त प्रमाण मौजूद हैं, असंख्य प्रमाण मौजूद हैं, इसमें कोई किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। राम जन्मभूमि मंदिर का राजनीतिक दोहन तब किया जा सका जबकि उससे पहले तेरह से चौदह साल तक वो आंदोलन चलाया गया, तब कहीं जाकर 1990 में भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में उसके आधार पर पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ।
हम्म।
तो अब ये कृष्ण जन्मभूमि का मुद्दा उठाया जा रहा है, इसका कोई असर नहीं होगा किसी भी तरह का। दूसरी बात, जहाँ तक राम जन्मभूमि मुद्दे का सवाल है और इस चुनाव का सवाल है, मैं शशि जी की बात में इतना जोर देना चाहता हूँ कि राम जन्मभूमि मुद्दे का राजनीतिक दोहन तभी हो सकता था जबकि भारतीय जनता पार्टी विपक्ष में होती। अगर भाजपा आज विपक्ष में होती तो, तो उसका लाभ उठा सकती थी। भाजपा को भी उसका लाभ तभी तब मिला तभी मिला है जब कोई विपक्ष में रहती है। आप सत्ता में हैं पिछले पाँच साल से, केंद्र में भी आप सत्ता में हैं और आप चाहते हैं कि कृष्ण जन्मभूमि, राम जन्मभूमि के मुद्दे उठाकर आप चुनाव को फिर से जीत जाएँ। नहीं, लोग आपका काम देखेंगे और काम के हिसाब से ही आपको वोट मिलेगा। कुछ एक लोगों को छोड़कर जो ज्यादातर इस तरह की इस तरह की राजनीति पर केंद्रित करते हैं, उनकी बात मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन बड़ा बहुमत ऐसा है उत्तर प्रदेश में जो योगी सरकार के काम को देखकर वोट देगा और मोदी सरकार के काम की भी परीक्षा होगी इसमें।
हम्म।
ऐसी बात नहीं कि मोदी सरकार कसौटी पे नहीं कसी जाएगी।
हम्म।
अगर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी आज सांसद में है तो योगी सरकार की वजह से नहीं है, मोदी सरकार ने कानून बनाए हैं, इसकी वजह से वो दिक्कत में फंसी हुई है।
हम्म। हम्म।
या पेट्रोल डीजल की महँगाई है तो वो मोदी सरकार की वजह से ज्यादा है, योगी सरकार की वजह से कम है।
हम्म।
तो योगी सरकार को दोनों तरह की एंटी इनकम्बेंसी का सामना करना पड़ रहा है, उसे केंद्र की एंटी इनकम्बेंसी का भी सामना करना पड़ रहा है और प्रदेश की भी।
हम्म।
अब सवाल यह है कि इसमें कौन सी एंटी इनकम्बेंसी भारी होगी, कैसे भाजपा इसका मुकाबला करेगी। मैं भाजपा की क्षमताओं पर शक नहीं कर रहा हूँ, भाजपा एक बहुत ही क्षमतावान पार्टी है, उसके पास बहुत संसाधन है, कार्यकर्ता पंक्ति है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, वो वो कोशिश करके इस एंटी इनकम्बेंसी को पलट भी सकते हैं, लेकिन क्या वो पलट पाएँगे, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है।
हम्म। ठीक है शशि शेखर जी, एक बार मैं फिर आपसे एक छोटा सा सवाल लेना चाहूँगी और सवाल ये लेना चाहूँगी कि अयोध्या में जब हमने साधु संतों से बात की तो ज्यादातर साधु संत कह रहे हैं कि नहीं देखिए ram mandir तो बन रहा है लेकिन अब कर्म के मुद्दे पर, विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ा जाएगा। एक दिन आप अयोध्या को चमका देते हैं और अब देखिए पूरे घाट पे अंधेरा पड़ा हुआ है। लेकिन उधर जब मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि का की बात आती है तो लोग कह रहे हैं कि छियासठ फीसदी लोगों का ये मानना है कि ये सही है, ये मुद्दा उठना चाहिए। तो एक बार क्या फिर हम ये माने कि उत्तर प्रदेश की जनता धर्म की राजनीति पर ही विश्वास करने को तैयार है और वो खुश हैं कि भाई अब ram mandir तो हमें मिल गया, अब हमें विकास विकास की बात नहीं करनी है, हमें तो मथुरा के कृष्ण मंदिर से वास्ता है।
सी वोटर एक बहुत प्रतिष्ठित संस्था है और मैं यशवंत देशमुख को भी निजी तौर पर जानता हूँ, मुझे उन पर विश्वास है, तो मैं सर्वे पर कोई डाउट नहीं कर रहा।
हम्म। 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 ठीक है।
लेकिन ये चुनाव, अगर पिछले चुनाव के भी आप परिणाम देखिए 2017 के, तो एक कास्ट का जो एक रेनबो बनाया था उन्होंने, इंद्रधनुष बनाया था BJP ने, उसका एक बड़ा हिस्सा इस समय समाजवादी पार्टी के साथ है।
हम्म।
और उत्तर प्रदेश हमेशा से धर्म और जाति के बीच में झूलता है, खासकर नब्बे से लेके आज तक।
हम्म।
कभी जातियों का कोएलिशन हावी हो जाता है, कभी धर्म का हो जाता है।
हम्म।
धर्म का कम हुआ है, जाति का ज्यादा हुआ है। इस बार भी एक बहुत साफ है कि क्या धर्म पर चुनाव लड़ा जाएगा?
ठीक है।
क्या जातियों के संगठन पर, जातियों के सम्मेलन पर चुनाव लड़ा जाएगा या मुद्दे होंगे? तो मैं बहुत साफ तौर पर यह कहना चाहूँगा शोभना कि तीनों चीजें मिल जाती हैं, लेकिन तीनों चीजें मिलने के बाद भी हमारे गांवों में जाति प्रथा समाप्त नहीं होती और इसलिए जाति और विकास पहले दो पर रखना चाहूंगा मैं, तीसरे पर मैं धर्म को रखना चाहूंगा।
जी बिल्कुल
ऐसा मुझे लगता है उत्तर प्रदेश के अपने अनुभवों से।
जी। तो बिल्कुल बड़ी बात शशि शेखर जी कह रहे हैं कि देखिए जातिगत जो समीकरण है उसकी अपनी अहमियत है, तो जाति और विकास पर यह चुनाव हो सकता है। ram mandir थोड़ा सा पुराना मुद्दा पड़ चुका है। अगला सवाल हमने क्या पूछा उत्तर प्रदेश की जनता से? अगला सवाल हमने पूछा, मुस्लिम नेताओं को अब अयोध्या विवाद का जिक्र क्या छोड़ देना चाहिए? नतीजे क्या रहे वो आप देखिए आपके टीवी स्क्रीन पर। हाँ कहने वाले लोग चौहत्तर फीसद हैं, यानी अब मुसलमान नेताओं को अयोध्या विवाद का जिक्र छोड़ देना चाहिए, अब ये मुद्दा सुलझ चुका है। नहीं कहने वाले 26 फीसद लोग हैं जो ये कहते हैं कि नहीं, अभी भी ये मुद्दा हमारे लिए बना हुआ है। लेकिन जो बहुमत है चौहत्तर फीसद लोगों का ये मानना है कि अब इस मुद्दे को पीछे छोड़ देना चाहिए और मुस्लिम नेताओं को इसका जिक्र नहीं करना चाहिए। चलिए रोका फटाफट अगले सवाल का कर लेते हैं। अगला सवाल हमने पूछा कि योगी राज में अयोध्या की तस्वीर क्या बदल गई है? तो नतीजे देख लेते हैं कि एबीपी न्यूज सी वोटर के सर्वे में क्या नतीजा निकलकर सामने आया। उनसठ फीसद लोग कह रहे हैं कि हाँ जी, योगी राज में अयोध्या की उनहत्तर, माफ कीजिए, उनहत्तर फीसदी लोग कह रहे हैं कि अयोध्या की तस्वीर और तकदीर बदल गई है। इकतीस फीसद लोग कह रहे हैं कि नहीं जी, कोई बदलाव यहाँ पर <clears throat> नहीं हुआ है, माफ कीजिए। तो योगी राज में अयोध्या की तस्वीर बदल गई है, ये उनहत्तर फीसद लोगों का मानना है कि हाँ भाई यहाँ की तस्वीर बिल्कुल बदल गई है। तो फटाफट चलिए तीसरे सवाल, जो अगला सवाल इस सेगमेंट का, उस पर नजर डाल लेते हैं। क्या BJP को अब ram mandir का मुद्दा उठाना छोड़ देना चाहिए? ये सवाल बहुत अहम हो जाता है क्योंकि BJP के पोस्टर्स और होर्डिंग्स पर ram mandir का जिक्र बड़े-बड़े अक्षरों में किया गया है। हाँ कहने वाले लोग हैं कि साठ फीसद लोग कह रहे हैं कि हाँ अब BJP को इस मुद्दे को छोड़ देना चाहिए, लेकिन चालीस फीसद लोग अभी भी ये मान रहे हैं कि नहीं, BJP के लिए ये मुद्दा एक अहम मुद्दा है, धर्म की राजनीति BJP की यूएसपी है, इसलिए ram mandir का मुद्दा नहीं छोड़ना चाहिए। लेकिन जो बहुमत है वो कहता है कि भाई हाँ, अब BJP को ram mandir के ऊपर सियासत नहीं करनी चाहिए। तो चलिए अब फटाफट वाराणसी का रुख कर लेते हैं। वाराणसी में रणवीर मौजूद हैं। वाराणसी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का तेरह तारीख को दौरा भी होना है। क्या कह रही है रणवीर वाराणसी की जनता?
देखिए, अभी आपने सवाल अभी पूछा, लेकिन डिबेट यहाँ पे बहुत देर से हो रही है, आपस में लोग भिड़े हुए हैं। मेरे साथ BJP से संजय भारद्वाज जी हैं और समाजवादी पार्टी से राजकुमार जायसवाल जी हैं। पहले सर आपसे पूछता हूँ, धर्म के नाम पर या कर्म के नाम पर, योगी जी के नाम पर या विकास के नाम पर, किस नाम पर आप लोग इस बार चुनाव वोट मांगने जाएंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी दोनों आधार पर जाएगी। अभी आपने यहाँ पर हनुमान चालीसा का पाठ देखा, आपने यहाँ गंगा आरती देखी, ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार में धर्म है और वो जो चमकती हुई काशी देख रहे हैं वो उसका कर्म है। और यही कर्म और धर्म का जो ता, तालमेल है, ये भारतीय जनता पार्टी को इसी आधार पर बड़ा भारी बहुमत मिलने जा रहा है। ये समाजवादी पार्टी के लोग, Congress के लोग अपने मन से विचार निकाल दें कि 22 में बहुत बड़ा गुल खिलने जा रहा है। इन लोगों की पिछली सत्रह की बुरी तरह से उससे ही ज्यादा हार होने वाली है। काम बोल रहा है, ईमानदारी के साथ अगर लोग बोलेंगे, बिल्कुल काम बोल रहा है, बिल्कुल नहीं।
काम बोलता है तो इनका नारा।
इनका काम तो नारा था, इनका काम नारा था, हमारा काम जनता देख रही है। इस काशी के अंदर आपने देखा होगा चौदह से पहले सड़कों पे चार चार फुट के गड्ढे छोड़ के ये लोग गए थे।
मतलब आप कह रहे हैं धर्म भी हुआ कर्म
सामने घाट का पुल, सामने घाट का पुल मुलायम सिंह यादव जी ने शिलान्यास किया।
मैं अच्छा काशी विश्वनाथ कॉरिडोर जो
किसने बनवाया पूछिए जिलाध्यक्ष जी से, इनसे पूछिए किसने बनवाया।
नहीं मैं पूछ रहा हूँ आपसे, काशी सर काशी विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर का उद्घाटन प्रधानमंत्री जी करने आ रहे हैं, तो वो
बलुआ का पुल किसने बनवाया, दोरा का पुल किसने बनवाया? आप काम पे पूछिए।
हमने रखी।
आपने धर्म और कर्म की बात कही तो धर्म हमने दिखाया इन घाटों पे जो।
सर ये आपसे सवाल पूछ रहे हैं कि एक तरफ धर्म है, पीछे आरती हो रही है और सामने कर्म है कि पूरे घाट चमचमा रहे हैं।
पहली बात तो मैं आपको बता दूँ कि इन्हें तो सवाल पूछने का हक ही नहीं है। सवाल तो जनता इनसे पूछ रही है पूरे प्रदेश में।
मैं पूछ रहा हूँ, चलिए वो सवाल मैं
हाँ आप पूछिए। देखिए, कर्म जो है हमेशा प्रधान रहा है और कर्म के आधार पर ही आदमी विजयश्री प्राप्त करता है। कर्म करता है तो रोजगार प्राप्त करता है, कर्म करता है पढ़ाई के माध्यम से तो नौकरी प्राप्त करता है। इन लोगों ने कोई कर्म किया ही नहीं। ये पाँच साल, अरे कौन सा काम?
कह रहे हैं काम बोल रहा है इनका।
ये तो समाजवादियों का काम था जिस पर इन लोगों ने उस समय धर्म का छाप लगाकर उत्तर प्रदेश की सत्ता हासिल कर ली। ये तो समाजवादियों का काम बोल रहा था। एक मिनट, हम हम बीच में नहीं बोल रहे थे ना, समाजवा समाजवादियों का काम बोल रहा था, उस पर इन्होंने धर्म का छापा लगाकर अपनी सरकार बना ली।
बताइए विश्वनाथ कॉरिडोर कौन बनवा रहा है?
विश्वनाथ का आप हमसे ये बता, हम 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 ये बताना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं कि विश्वनाथ कॉरिडोर का नींव किसने रखा, किस सरकार ने रखा, उसकी मंशा क्या थी?
अखिलेश जी कह रहे हैं कि कैबिनेट उनकी थी।
ये विभत्स करने की मंशा नहीं थी। समाजवादियों ने, माननीय श्री Akhilesh Yadav जी ने विश्वनाथ कॉरिडोर का नींव रखा था।
आप बताइए सर,
देखिए, जिस पार्टी ने कार सेवकों की हत्या करवाई, जिसने 2015 में यहाँ पर गणेश प्रतिमा पे लोगों के ऊपर, संतों के ऊपर लाठियां चलवाई, वो पार्टी मंदिर की बात कर रही है। इनका धर्म से क्या मतलब हो सकता है?
हर महादेव वाले शहर में जय जय श्री राम कर रहे हैं आप।
जिन लोगों ने देश के अंदर धार्मिक उन्माद पैदा करके लाखों लाख लोगों की जान ले ली, अभी किसान
आप लोग वोट किस नाम पे नाम मांगेंगे, विकास के नाम पे कि ये?
हम वोट मांगेंगे जो उत्तर प्रदेश के अंदर महँगाई है उसके खात्मा करने के नाम पर।
आप लोग भी कहेंगे कि विश्वनाथ जी का कॉरिडोर आप लोगों ने बनवाया, ये कह के आप लोग भी मांगेंगे?
नहीं नहीं, कॉरिडोर हमने हमने नींव रखा, हमने जो मंशा थी हमारी कॉरिडोर बनाने की, उस मंशा के विपरीत ये कॉरिडोर बना।
ठीक है, जरा जनता से पूछ लेते हैं सर, सीधे सीधा सवाल, धर्म के नाम पे, कर्म के नाम पे, किसके नाम पे जो है वोट मांगना चाहिए?
देखिए वोट तो कर्म के नाम पे मांगना चाहिए धर्म के नाम पे राजनीति नहीं चाहिए।
धर्म हुआ है,
हाँ?
क्यों नहीं कर्म हुआ? तमाम आज सड़कें घाट की सफ़ाई देखिए, यहाँ तमाम सड़कें देखिए, विश्वनाथ कॉरिडोर देखिए, तो देखने को है ही।
आप बताइए कर्म हुआ है?
देखिए, मैं उत्तर प्रदेश सरकार के लिए बस एक ही चीज़ कहना चाहूँगा। ये वही प्रदेश है जहाँ सरकारी दस्तावेज बकरियाँ खाती हैं, नारियल से सड़कें तोड़ा जाता है, बेरोजगारों को लाठी मिलती है और नहीं तो बेरोजगारों को जो परीक्षाएँ, महत्वपूर्ण परीक्षाएँ जो दी जाती है ना, वो बियर की दुकानों के पते पर छपते हैं। ये उत्तर प्रदेश है।
आप कह रहे हैं कि युवाओं का मुद्दा जो है इस बार हावी
नहीं, बिल्कुल हावी रहेगा, क्योंकि आप अभी मैं आपके चैनल पे ही देख रहा था जो आंकड़े बता रहे हैं, तिरसठ प्रतिशत लोगों ने कहा है कर्म, और कर्म अगर प्रधान है तो उत्तर प्रदेश का साढ़े चार साल का हर वर्ग ये कह रहा है कि हाँ, इस साढ़े चार साल में कोई काम नहीं हुआ।
बदलती काशी, बदलती
लगातार आकर
भैया कोई काशी बदली नहीं हुई है।
काशी बदली,
काशी तो उसी उसी तरह केवल रंग रोशन कर दिया गया और कोई बदली नहीं। और कर्म की बात अगर संजय भाई ने कहा है तो हाथरस में बेटी को पेट्रोल से जलाया जाता है, इनके कर्म है। पेपर लीकेज
आप लोग बताइए, पेपर लीक, पेपर लीक मुद्दा
है कि पहली चीज कि जो युवा कर रहे हैं बनारस में उनके विधायकों की उम्र देख लीजिए। कॉरिडोर जो रखे हैं, कॉरिडोर का मान लीजिए शिलान्यास, मुस्लिम वोटों की तुष्टीकरण और मुस्लिम वोटों
हमारा सीधे सीधा सीधा सवाल है कि किस नाम पे वोट मांगेंगे और किस नाम पे आप लोग वोट?
ऐसा है कि हम लोग शुरू से धर्म के नाम पे मांगते आए हैं, हिंदू राष्ट्र हम लोग का है, हम लोग
ये बड़ा मजेदार, धर्म के नाम पे वोट देंगे क्या?
बिल्कुल दूंगा। गर्व होता है कि हाँ हम सनातन धर्म से हैं, गर्व होता है कि मैं हिंदू हूँ, हिंदू होने पर पहली बार गर्व।
किस नाम पे वोट दे रहे हैं?
धर्म के नाम पे और कर्म के नाम पे।
आप लोग देंगे धर्म के नाम?
बिल्कुल देंगे सर, बिल्कुल।
विश्वनाथ कॉरिडोर, राम मंदिर, विंध्याचल कॉरिडोर, ये सारे मुद्दे होंगे चुनाव?
बिल्कुल बिल्कुल होंगे सर, क्यों नहीं होंगे सर।
है बेरोजगारी का मुद्दा रहेगा कि मंदिर का मुद्दा रहेगा?
युवा का, बेर युवा का, युवा का दोनों जगह।
आप लोग हाँ बताइए।
इस बार बेरोजगारी, महंगाई, हत्या, लूट, बलात्कार जो यूपी में हुआ है, जनता एकदम त्रस्त हो।
मंदिर बन गया विश्वनाथ जी बाबा का
मंदिर है, मंदिर मंदिर हिंदू मुस्लिम सबके लिए है, मंदिर हिंदू मुस्लिम सबके लिए है, पर इस बार काम के नाम पे वोट मिलेगा। जो काम यूपी में 2012 में किया है उसको वोट दिया जाएगा।
मैं कह रहा हूँ ब्राह्मण समाज को तो ये समझना चाहिए कि जितने ब्राह्मण लोगों के नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं इनको कह रहा हूँ इन लोगों को भी सरकार से पूछना चाहिए कि ब्राह्मण समाज की सबसे ज्यादा हत्याएं अगर कहीं है
जातिवाद पे आ तो पे लाठी चार्ज कह रहे हैं।
सर सर मैं ये पूछना चाहता हूँ कि हमारे देश के प्रधानमंत्री जी का संसदीय क्षेत्र है, लॉकडाउन में जितनी लाशें गंगा में तैरती दिखाई दी और जो लोग
सीधा सवाल पूछ रहा हूँ। सीधा सवाल पूछ रहा हूँ, विश्वनाथ कॉरिडोर, विंध्याचल कॉरिडोर, राम मंदिर, ये सब के नाम पे वोट पड़ेगा कि नहीं?
सर देखिए, हमारा जब संविधान लागू हुआ छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तो संविधान में लिखा गया है कि धर्म के नाम पे वोट नहीं मांगा जाता है
पहले सीधा हाँ ना, नहीं लेंगे आप।
धर्म के नाम पे नहीं, कर्म के नाम पे वोट मिलेगा।
देखिए, काट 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 की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। धर्म के नाम की इनकी काट की हांडी दो बार तीन बार चढ़ चुकी है।
काट के हांडी चढ़
जिनके कर्म कर्म अच्छे होते हैं उनके धर्म अपने आप बोलबाला होता है और प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। आज आप गाड़ी में बैठ जाइए और जिस दिशा में ले जाएंगे वहां विकास ही विकास दिखेगा।
आप इस नाम पे वोट मांगेंगे।
और कॉरिडोर, विश्वनाथ कॉरिडोर ही नहीं, यहाँ तक कि जो है रविदास रविदास के रविदास के भी कॉरिडोर जो है।
बनारस है और बनारस अपने न्यूज में। सर क्या
जी
जय जय अखिलेश भी हो रहा है, हर हर महादेव।
जी
देखिए अभी अभी कल की घटना है,
बोलिए बोलिए।
अभी कल की घटना है, इनके विधायक जी सीओ का सर पकड़ के मार रहे थे चंदौली में, समझे आप?
ये कह रहे काट की हांडी नहीं चढ़ेगी बार बार, काट की
इनके सीओ इनके इनके सीओ साहब कल सर पकड़ के मार रहे थे सीओ के साथ,
जी।
विधायक
आपने देखा होगा।
थानों में घुस भाजपा भाजपाई देखिए पूरे उत्तर प्रदेश में भाजपा का गुंडा राज कायम है।
आपके विधायक पुलिस को मार।
भाजपा के लोग थानों में घुसकर मारपीट कर रहे हैं। अब ये देखिए वंदे मातरम कर रहे हैं मेरे
भाई बताइए, मंदिर के नाम पे कि रोजगार के नाम पे?
तो हो हल्ला, वहां पर दो गुट हैं।
मंदिर के नाम पे कि रोजगार?
कुछ लोग कह रहे हैं कर्म के बल पर वोट देंगे, वो शायद समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, और इधर जो BJP के कार्यकर्ता हैं वो ये कह रहे हैं कि भाई हम तो धर्म के नाम पर ही वोट देंगे। तो चलिए फटाफट कुछ और सवालों का रुख कर लेते हैं। और अगला सवाल जो एबीपी न्यूज सी वोटर के सर्वे में हमने पूछा वो ये कि ढांचा गिरने से क्या हिंदू मुसलमान रिश्ता हमेशा के लिए खराब हुआ? ये जवाब जानना बहुत दिलचस्प होगा आपके लिए। हाँ कहने वाले लोग उनतालीस फीसद हैं कि हाँ ये रिश्ता अब हमेशा के लिए खराब हो गया। लेकिन देखिए बहुमत जो है वो उनसठ फीसद लोग कह रहे हैं कि नहीं, ये रिश्ता हमेशा के लिए खराब नहीं हुआ है, ये ठीक हो रहा है, और नहीं कहने वाले दो फीसद लोग हैं। तो बहुमत जो है वो ये मानता है कि हाँ ये घटना घटी, उस समय रिश्ता खराब हुआ, लेकिन अब ये रिश्ता ठीक हो रहा है। तो अब एक अगला सवाल भी आप देख लीजिए, ढांचा गिरने के लिए ज्यादा जिम्मेदार किसको मानते हैं लोग? ये जब हमने सवाल पूछा तो इसके नतीजे भी आपके सामने हैं। राजीव गांधी को जिम्मेदार मानने वाले लोग उनतीस फीसद लोग हैं। अगला नाम नरसिम्हा राव का है, उनको जो जिम्मेदार मानते हैं, प्रधानमंत्री थे उस समय वो छत्तीस फीसद लोग हैं। आडवाणी जी को जिम्मेदार मानते हैं पैंतीस फीसद लोग। हालांकि ये कहा जाता है कि भाई जो रथ यात्रा शुरू हुई या जिस तरीके से कार सेवा की बात की गई वो आडवाणी जी के द्वारा की गई, लेकिन नरसिम्हा राव को यहाँ लोग ज्यादा जिम्मेदार मानते हैं कि जो मंदिर, जो मस्जिद को नुकसान पहुंचाया गया वो उसके लिए जिम्मेदार नरसिम्हा राव हैं। अगला सवाल, क्या ढांचा गिरने से देश में आतंकी हमले बढ़े हैं? Congress का हमेशा ये आरोप रहा है कि इंडियन मुजाहिदीन जो है वो बढ़ा ही अपने देश में इस ध्वस्त के बाद। अब हाँ कहने वाले तेईस फ़ीसद लोग हैं कि ढांचा गिरने से देश में आतंकी हमले बढ़े हैं। जो लोग आंशिक रूप से जिम्मेदार मानते हैं वो छप्पन फ़ीसद लोग हैं और नहीं, ढांचा गिरने से कोई आतंकवाद का कनेक्शन नहीं है, वो 21 फ़ीसद लोग हैं। अब मैं रुख करना चाहूँगी शशि शेखर जी का। शशि शेखर जी, आपने वाराणसी में वो हो हल्ला सुन लिया, अयोध्या के लोगों का पक्ष भी सुन लिया, मथुरा के लोगों का भी पक्ष सुन लिया। ये मैं जानती हूँ कि धर्म और कर्म से इतर जातिगत समीकरण उत्तर प्रदेश और बिहार की राजनीति में बहुत अहम होता है, लेकिन मैं आपसे ये समझना चाहती हूँ कि जब हम कर्म की बात कर रहे हैं तो BJP अगर मथुरा का मुद्दा उठा रही है तो क्या वो ट्राइड एंड टेस्टेड जो उसकी धर्म की सियासत पे उसकी जीत होती रही है, वो हर आ, कोई भी आ, जिसे कहा जाए कि स्टोन को अनटर्न नहीं छोड़ना चाहती है, और इसीलिए ये मुद्दा भी कर्म के साथ, पूर्वांचल और जेवर एयरपोर्ट के साथ।
देखिए शोभना, दो तीन बातें बहुत साफ हैं।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी आज भी अगर आप आजमगढ़ में योगी जी का भाषण सुन लीजिए तो योगी जी ने अपने भाषण का पचासी परसेंट हिस्सा अपने काम को समर्पित किया, भविष्य की योजनाओं को समर्पित किया, विकास को समर्पित किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
दिक्कत क्या है कि BJP की कुछ बातों को लोग कुछ ज़्यादा तूल देते हैं और उन बातों को नहीं बता चर्चा में आते जो वो विकास की बात कर रहे होते हैं। तो आ, मैं इस बात को, अब आप अभी बनारस की बात, मैं चूंकि खुद बनारसी हूँ तो मुझे बनारस की जो जब बातें हो रही थी बनारस में तो मुझे अपना बचपन और वो सारी बातें याद आ रही थी। वाग विलास की राजधानी है वो शहर, लेकिन आप जाति का देखिए, अचानक किसी ने ब्राह्मणों की हत्या की बात शुरू कर दी, अचानक किसी ने कुछ शुरू कर दिया। पर यह सच है कि बनारस में बहुत तेजी से विकास हुआ है और प्रधानमंत्री मोदी के वहां से चुने जाने के बाद बनारस की बहुत सी जगहों का बिल्कुल कायाकल्प हो गया है और कुछ ऐसी योजनाएं वहां पर मैं खुद अभी अपनी आंख से देख कर आया हूं पिछले महीने, जब वो सारी की सारी पूरी तरह से बन जाएंगी तो मुझे लगता है कि एक दूसरा बनारस मुझे देखने को मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें कोई दो राय नहीं कि बनारस में विकास हुआ है, लेकिन पूरे यूपी में उसी गति से विकास हुआ है या पूरे यूपी में उसी गति से विकास होना चाहिए था या नहीं, ये बहस बात धर्म की तो कर्म तो है ही है। और मैं फिर कह रहा हूं, जाति का दंश हिंदुस्तान से समाप्त नहीं होने वाला, तो वो कहीं ना कहीं मैटर करेगा।
जी। जी बिल्कुल।
और भारतीय जनता पार्टी भी उसके लिए गियर्ड अप है, ऐसा नहीं है कि वो गियर्ड अप नहीं है उसके लिए।
जी बिल्कुल, कोई भी कोई भी स्टोन अनटर्न नहीं छोड़ना चाहती है BJP. अभय दुबे जी, मैं आपका रुख करूंगी। हमारे सर्वे में बड़ी बात निकलकर यह सामने आ रही है कि मुसलमान नेताओं को अब मंदिर का जिक्र छोड़ देना चाहिए, लेकिन एआईएमआईएम, असदुद्दीन ओवैसी उसी का जिक्र कर रहे हैं, BJP को उसी के नाम पर कोस रहे हैं। किसको नफा किसको नुकसान?
देखिए, कोई भी मुद्दा भारतीय राजनीति में सौ फ़ीसदी नहीं मरता है, कोई संगठन सौ फ़ीसदी नहीं मरता है।
हम्म
आपको ध्यान होगा राम राज्य परिषद एक संगठन हुआ करती थी, लेकिन आज भी उसके आपको दफ्तर मिल जाएँगे, उसके कार्यकर्ता मिल जाएँगे, उसके दावेदार मिल जाएँगे।
हम्म
तो ram mandir का मुद्दा तकनीकी रूप से, अकादमी रूप से और दूसरे तरीके से किसी न किसी रूप में जीवित रहेगा, लेकिन वो एक प्रभावी राजनीतिक और सामाजिक मुद्दा नहीं रह गया है।
हम्म
ये बात बिल्कुल सही है और आपका सर्वे भी यही कहता है। दूसरी, आपके सर्वे में एक और बहुत महत्वपूर्ण आंकड़ा आया है, इसका हमें जिक्र करना चाहिए।
हम्म
लोग कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि राम जन्म, बाबरी मस्जिद टूटने से हिंदू मुसलमान एकता टूटी, लेकिन बहुत ज्यादा लोग कह रहे हैं, पचास फीसदी से ज्यादा लोग कह रहे हैं कि ये एकता दोबारा बन रही है।
हम्म
ये एक बहुत महत्वपूर्ण आंकड़ा है, इसके ऊपर गौर करना चाहिए।
हम्म
और जो किसान आंदोलन की वजह से पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हुआ है, वो इसका सबसे बड़ा प्रमाण है। आमतौर पर होता ही रहा है कि जहां कहीं हिंदू मुसलमानों के बीच में सांप्रदायिक राजनीति के कारण फर्क पड़ा तो वो फर्क खत्म नहीं होता है, वो, वो दूसरे विकृत रूपों में बदल जाता है। लेकिन पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसान आंदोलन की वजह से हिंदू मुसलमान एकता दोबारा दिखाई पड़ रही है, हिंदू किसान और मुसलमान किसानों के बीच में, और वो मुखर है, वो सार्वजनिक जीवन में अपनी दावेदारी पेश कर रही है और राजनीति में अपनी दावेदारी पेश कर रही है।
जी बिल्कुल
ऐसा बहुत कम होता है और इस बात को लेकर भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बहुत चिंतित हैं, क्योंकि उनकी प्रयोगशाला तो दूसरे किस्म की है, लेकिन यहाँ पर जो हो रहा है, जो प्रयोग कर रहे हैं, उसका उल्टा हो, उल्टा हो गया है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसान आंदोलन के प्रभाव के कारण।
जी बिल्कुल अभय दुबे जी, तो ये बहुत ही बहुत ही दिलचस्प सर्वे और जो बड़ी बात चुनाव से पहले इस सर्वे में निकल कर आ रही है, अयोध्या में तीन दशक में क्या बदला, वो ये कि ये जो चुनाव होगा वो कर्म के नाम पर होगा और हिंदू मुसलमान के जो संबंध खराब हुए थे अब वो संबंध ठीक हो रहे हैं।
ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।